नमस्कार साथियों, एक बार पुनः आप सभी का दर्पण सिविल सर्विसेज के यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आशा करता हूँ आप लोग सभी स्वस्थ होंगे। जैसा कि आपको पता है कि इस लेक्चर सीरीज़ में हम इकोनॉमिक्स के टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं, जिसमें हमने कल कृषि से संबंधित विभिन्न क्रांतियों के बारे में समझा था। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो कृषि क्षेत्र से जुड़ी हुई जो विभिन्न योजनाएँ हैं सरकार के द्वारा कृषि कल्याण के लिए चलाई जा रही हैं, उनको यहाँ पर समझेंगे। आगे बढ़ने से पहले हम कल का जो आपका प्रश्न था उसको डिस्कस करेंगे। कल का प्रश्न था आपका कि कृषि विकास में मनरेगा की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। कृषि विकास में मनरेगा किस प्रकार सहायक है, इस चीज़ को स्पष्ट करना था। इसके लिए आपके आपके पास विभिन्न पॉइंट्स हैं, उन पॉइंट्स के माध्यम से आप अपने इस उत्तर, इस उसका उत्तर को सिद्ध कर सकते, प्रश्न को उत्तर दे सकते हैं। जैसे इसमें क्या है, पहला पॉइंट कि प्रधानमंत्री फसल सिंचाई योजना में योजना में मनरेगा सहायक सिद्ध हो रही है। कैसे? तो इसके तहत सिंचाई योजना के तहत जो भी नहर, बांध या अन्य सिंचाई अवसंरचना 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 संबंधी साधनों का जो विकास हो रहा है, उसमें मनरेगा की सहायता ली जा रही है। मनरेगा जो के तहत जो मजदूर काम करते हैं उनकी सहायता ली जा रही है। दूसरा, मनरेगा से वर्मी कंपोस्ट प्लांटों का निर्माण किया जा रहा है, जिससे जैविक कृषि को बढ़ावा मिल रहा है। जो बड़े बड़े वर्मी कंपोस्ट प्लांट है, मतलब कि जैविक खाद बनाने के लिए जो सहायक सिद्ध होते हैं, उनके माध्यम से यहाँ पर जैविक कृषि को बढ़ावा मिल रहा है। ठीक है, अगला पॉइंट आप बता सकते हैं कि व्यक्तिगत घरेलू संपत्ति में वृद्धि हुई है। व्यक्तिगत घरेलू संपत्ति में वृद्धि होने से क्या हो रहा है, किसानों की आय दोगुनी हो रही है। अब व्यक्तिगत घरेलू संपत्ति में वृद्धि किस प्रकार से हो रही है, जैसे मवेशी शेड का निर्माण हो गया, उनके आवास का निर्माण हो गया, उनके शौचालय का निर्माण हो गया, इस प्रकार से, है ना। चौथा है, कृषि जोत आकार में वृद्धि हो रही है। कैसे? बंजर भूमि विकास कार्यक्रम में क्या है, जो अपने मनरेगा मनरेगा मजदूर रहते हैं उनके माध्यम से वहाँ विकास किया जा रहा है। दूसरा, वृक्षारोपण में मृदा अपरदन कमी आती है और भू समतलीकरण, जो बोला जाता है कि मनरेगा मजदूरों से गड्ढा खुदवाया जाता है, सामान्यतः जो एक टर्म बोली जाती है, तो उसमें खास करके जो प्रमुख काम होता है वो क्या होता है, वृक्षारोपण का होता है। जैसे मध्य प्रदेश सरकार ने 2018 में बोला, अठारह उन्नीस में कि हमने तीन करोड़ या चार करोड़ कुछ वो लगा दिए, पौधे लगा डाले, तो उसके तहत जो गड्ढे खोदे गए उसको किसने खोदा, आपके मनरेगा मजदूरों ने खोदा। ठीक है, इससे क्या होता है, मृदा अपरदन में कमी आती है, बंजर भूमि का विकास होता है। और फाइनली भू समतलीकरण, ठीक है, ऊबड़ खाबड़ भूमि को समतलीकरण किया जाता है यहाँ से। इसके अलावा मनरेगा कैसे सहायक सिद्ध हो रही है, कृषि सहायक क्रियाओं की में सहायता करके। जैसे क्या हुआ, मत्स्य पालन हुआ तो उसके लिए सामुदायिक तालाब वगैरह बनाए जाते हैं, उसमें मनरेगा मजदूरों की सहायता ली जाती है।
बागवानी में उनकी सहायता ली जाती है। और सबसे बड़ी बात वहाँ पे जो परिवहन सुविधाओं का विकास हो रहा है, जिसका अल्टीमेटली किसान फ़ायदा उठाएँगे, उन सब परिवहन सुविधाओं के विकास के लिए क्या है, मनरेगा की सहायता ली जा रही है। इसके अलावा आखिरी जो है वो क्या है कि जो भूमिगत भूमि, भूमिहीन व्यक्ति वो हैं, व्यक्ति लोग व्यक्ति हैं, उनको कृषि कार्यों में लगा करके कृषि लागत में कमी लाई जा सकती है, ठीक है। तो इस प्रकार से मनरेगा क्या है, कृषि के विकास में सहायक सिद्ध हो सकती है। आगे चलते हैं आज के अपने टॉपिक में। कृषिगत योजनाओं में पहला टॉपिक आता है किसान क्रेडिट कार्ड। इसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा कि ये प्रारंभ कब हुई थी। इसका प्रारंभ कब किया गया था? उन्नीस सौ अंठानवे में अटल जी की सरकार में इसको चालू किया गया था, जिसका उद्देश्य क्या था? सिर्फ कि किसानों के लिए ऋण की उपलब्धता सुनिश्चित करना, ठीक है। बैंकिंग प्रणाली के माध्यम से किसानों के लिए ऋण की उपलब्धता सुनिश्चित करना, जिसका क्रियान्वयन कौन-कौन करता है? तो इसका क्रियान्वयन तीन बैंक करते हैं। कौन-कौन से? ग्रामीण बैंक, यहाँ ग्रामीण बैंक का मतलब क्या है? आरआरबी, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, जिनके बारे में हम पहले ही पढ़ चुके ग्रामीण शाख में, ऊपर के लेक्चर्स में आप जाकर देख सकते हैं। दूसरा है सहकारी बैंक और तीसरे होते हैं वाणिज्यिक बैंक, जो हमारे सामान्य बैंक होते हैं। केसीसी की विशेषताएं क्या होती हैं? तो पहली विशेषता क्या होती है कि ये भूमि जोत के आधार पर कार्ड जारी होते हैं। मतलब आपकी क्या है, आपके पास जितनी ज़मीन है उस ज़मीन के लिए जितना लोन दिया जा सकता है वैसा कार्ड वहाँ पे जारी किया जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास एक एकड़ ज़मीन है, अगर एक एकड़ के लिए नियम बना हुआ है कि दस हज़ार दस हज़ार का लोन दिया जाएगा, तो आपको उतना ही लोन जारी होगा, उससे ज़्यादा नहीं है ना। दूसरा है ऋण का भुगतान एक वर्ष में करना होता है। तीसरा यहाँ पे जो किसानों को वित्तीय सहायता के साथ क्या है, अन्य सुविधाएं मिल जाती हैं, जैसे बीमा हो गया, ठीक है, एफडी वगैरह हो गया, तो ऐसी सुविधाएँ भी किसान को यहाँ पे मिल जाती हैं। और चौथा, आधुनिक तकनीक को बढ़ावा मिलता है, क्योंकि उसको जो ऋण मिलता है उसका वो क्या कर सकता है, तकनीक में निवेश कर सकता है, तकनीकी विकास में। इस समस्या में दोष क्या है कि इससे महाजनी प्रथा को बढ़ावा मिलता है। इससे महाजनी प्रथा को बढ़ावा मिलता है। कैसे बढ़ावा मिलता है? कुछ किसान क्या है, कम दर पर, चूँकि यहाँ पे क्या है, तीन से चार प्रतिशत की दर पर ऋण मिलता है, कम दर पर ऋण लेकर के उसको आगे उठाते हैं। आगे उठाते हैं का मतलब क्या है, आगे किसी व्यक्ति को पुनः चढ़ा देते हैं ऋण पे, ठीक है। तो यहाँ से बैंक से उनने कितने कितने पे लोन लिया, तीन से चार परसेंट पे, आगे उसको दस से बारह परसेंट पे किसी और व्यक्ति को दे देते हैं। तो ये क्या होता है, महाजनी प्रथा को बढ़ावा मिलता है। दूसरा क्या है, इससे उपभोक्तावादी संस्कृति को बढ़ावा मिलता है। अब किसान के पास क्या है, ऋण आ, धन आ जाता है, वो उसको करता है कहाँ खर्च है, अनुत्पादक कार्यों में खर्च करता है। किन में? अनुत्पादक कार्यों में। अनुत्पादक ऋण, उत्पादक ऋण क्या होते हैं, आप जाके पुनः एक बार ग्रामीण शाख वाले लेक्चर्स में देख सकते हैं, ठीक है। तो अनुत्पादक कार्यों में खर्च करने की वजह से क्या है, उपभोक्तावाद संस्कृति को बढ़ावा मिलता है।
चलते हैं अगली दूसरी योजना में, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना वर्ष 2016 में चालू हुई थी। इसमें क्या किया जाता है दरअसल कि आपकी जो भी फसल होती है उसको क्या किया जाता है, इंश्योर किया जाता है। उसका क्या किया जाता है, बीमा किया जाता है, ताकि किसी प्राकृतिक आपदा या अनिश्चित किसी अनिश्चितता की स्थिति में आपको सरकार के द्वारा किसी न किसी प्रकार की सहायता दी जा सके, ठीक है। यहाँ पे क्या उद्देश्य लिखे हुए हैं, जो लिखे हुए हैं उसको देख लेते हैं कि प्राकृतिक आपदा, कीट रोगों की स्थिति में किसानों को बीमा कवरेज और वित्तीय सहायता प्रदान करना, नवाचार, आधुनिक पद्धतियों को अपनाने के लिए प्रोत्साहित करना और कृषि क्षेत्र के ऋण को ऋण को प्रवाह को सुनिश्चित करना, ठीक है। तो ये क्या है, इसके उद्देश्य हैं। क्रियान्वयन किसके द्वारा किया जाता है इसका? यहाँ पे निजी और सार्वजनिक दोनों तरह की क्या है, बीमा कंपनियाँ इन्वॉल्व हैं। जो निजी, जो सार्वजनिक बीमा कंपनी है उसमें कौन सी है, agriculture insurance company of India और United India insurance company limited, ठीक है। और कुछ निजी इंश्योरेंस कंपनियाँ इसमें इन्वॉल्व हैं। अब आते हैं यहाँ पे बीमा की बीमा के प्रीमियम की बात करते हैं। सीधी बात है, जैसे मनुष्य का बीमा होता है, एल आई सी आप करवाते हैं, उसमें आप, आपको हर महीने क्या है, आपको कुछ ना कुछ प्रीमियम देना पड़ता है। वैसे ही अगर आप फसल का बीमा करवाएंगे तो उसमें कुछ प्रीमियम देना पड़ेगा आपको सालाना। तो यहाँ पे क्या है, रबी फसल के लिए अलग है, खरीफ फसल के लिए अलग है और बागवानी वाणिज्यिक फसलों के लिए अलग है। तो जो रबी फसल के लिए आपसे बीमा यहाँ पे लिया जाता है वो कितना है, डेढ़ प्रतिशत का, खरीफ फसल के लिए दो प्रतिशत का और बागवानी और वाणिज्यिक फसलों के लिए पाँच प्रतिशत का बीमा यहाँ पर वसूला जाता है, ठीक है। तो ये क्या थी आपकी पूरी फसल बीमा योजना थी। चलते हैं अगली योजना में, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। ये योजना कब चालू हुई? 2015 में चालू हुई थी, ठीक है। इसमें किया क्या जाता है, ग्रामीण क्षेत्रों में सिंचाई सेवाओं का विकास किया जा रहा है, ये सबसे इसका मुख्य बिंदु है। उसके जो छोटे छोटे पॉइंट है वो क्या है कि फील्ड स्तर पर सिंचाई कर, सिंचाई में निवेश करना, मतलब ग्राउंड लेवल पर, जलाशयों का पुनर्भरण करना, मतलब पुराने जो जलाशय हैं पहले से उन, उनको क्या है, उनके, उनका वाटर रिचार्ज करना, वापस से पुनर्भरण करना, और जल संचय, जल प्रबंधन और जल संरक्षण की पद्धतियों को अपनाया जाना, ठीक है। इसके बारे में विशेष क्या है, तो ये जो योजना लाई गई प्रधानमंत्री फसल सिंचाई योजना, ये पहले से चली आ रही तीन योजनाओं को मिला करके व्यापक स्तर पर एक बड़ी योजना बनाई गई है, जिसमें क्या-क्या प्रमुख चल रहा है। एक योजना चलती थी पहले त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम, ठीक है, त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम, उसको क्या कर दिया गया, इसमें मिला दिया गया। एक योजना पहले चलती थी एकीकृत जल संभर क्षेत्र प्रबंधन कार्यक्रम, एकीकृत जल संभर क्षेत्र प्रबंधन कार्यक्रम, ठीक है। और तीसरी योजना चलती थी national mission on sustainable agriculture, national mission on sustainable agriculture. तो ये तीन योजनाओं को मिला करके एक योजना बनाई गई प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ठीक है।
तो इसके बारे में आपको इतना याद रखना है। ये योजनाएँ हम इस यहाँ पे इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है और प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है। दोनों तरीके से हम यहाँ कवर कर रहे हैं। जैसे अभी पिछली बार 2019 के मेंस में उनने क्या पूछा एक आ, मन आपका मेक इन इंडिया, ठीक है। मेक इन इंडिया कितने नंबर में पूछा? पंद्रह नंबर में पूछा। तो आप कुछ कह नहीं सकते हैं कि कौन सी योजना कितने नंबर में पूछी जा सकती है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट योजना में, वो है नाम, नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, राष्ट्रीय कृषि बाजार। कब चालू की? 2016 में चालू की। उद्देश्य क्या था? प्रमाणिक मूल्य के प्रकटीकरण को बढ़ावा देना। प्रमाणिक मूल्य का प्रकटीकरण मतलब जो एक स्टैंडर्ड रेट चल रहा है किसका, फसलों का, कृषि उत्पादों का, उसका प्रकटीकरण मतलब जनता तक, सामान्य जनता या कृषकों तक उसकी सूचना पहुंच पाए, इस चीज़ को सुनिश्चित करना यहाँ से, है ना। और दूसरा क्या है, किसानों के लिए विक्रय और बाजारों तक पहुंच सुनिश्चित करना। और तीसरा, जो व्यापारी या जो कमीशन एजेंट होते हैं इनके लिए एक एक सिंगल क्या करना, सिंगल नेशनल लाइसेंसिंग का क्या करना, वो करना, व्यवस्था करना, ठीक है। मतलब लाइसेंसिंग व्यवस्था ऐसी हो जो पूरे देश में एक ही लाइसेंस लागू हो जाए। और चयनित मंडी के निकट मृदा परीक्षण प्रयोगशालाओं का प्रावधान करना, ठीक है। मृदा, आगे हम पढ़ेंगे मृदा स्वास्थ्य कार्ड, उससे संबंधित बात हो रही है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, प्रयोगशालाओं का भी प्रावधान करना पड़ेगा। विशेष क्या रहा इसमें ई नाम संबंधित, तो इसके तहत क्या है, देश में जितनी भी एपीएमसी मंडियां थी, ठीक है, एपीएमसी मंडियां मतलब सहकारी मंडियों की बात चल रही है यहाँ पे, जहाँ पे आप फसल बेचने जाते हैं अपनी, तो उनको क्या कर दिया गया, यहाँ से क्या किया गया, एकीकृत किया गया, ठीक है। अभी साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा क्या मंडी है, मंडियों को एकीकृत किया जा चुका है। आगे चलते हैं, अगली योजना जो है आपकी मृदा स्वास्थ्य कार्ड, ठीक है। मृदा स्वास्थ्य कार्ड क्या है, कब चालू हुई ये योजना? 2015 में चालू हुई थी। इसमें एग्जैक्टली क्या किया क्या जाता है, जैसे क्या है, मनुष्य जब बीमार होता है, हम जब बीमार होते हैं तो हमारे रक्त की जांच की जाती है, ठीक है, हमारी रक्त की जांच की जाती है, मतलब पैथो टेस्टिंग की जाती है, ताकि पता चल सके कि हमारे शरीर में कौन सा वायरस है, कौन से तत्व कम है, कौन से तत्व ज़्यादा हैं, ठीक है। वही चीज़ मृदा के संबंध में है यहाँ पे कि अगर मृदा मृदा के मृदा क्या है आपकी, क्या है, उसकी उर्वरता वगैरह कम हुई, वो बीमार हुई है, तो उसकी जांच की जाएगी। जांच के उपरांत उसमें क्या देखा जाएगा कि उसमें कौन से रासायनिक तत्व कम हैं, कौन से रासायनिक तत्व ज़्यादा हैं, उसके आधार पर उनका एक अनुकूलता प्रयोग सुनिश्चित किया जाएगा, ठीक है। तो क्या है ये, समझते हैं इसको। यह मृदा जांच उपरांत किसानों को दिया जाने वाला ऐसा कार्ड है जिससे मिट्टी की वर्तमान स्वास्थ्य संबंधी सूचनाएं संग्रहित होती है। वही चीज़ हो गई कि मृदा की जानकारी पूरी उसमें रखी जाती है कार्ड में, ठीक है।
उद्देश्य क्या होता है? पोषक तत्वों का प्रभावकारी उपयोग सुनिश्चित करना। अगर आपको पता चल गया है कि आपके उसमें नाइट्रोजन ज़्यादा है, फास्फोरस फास्फोरस कम है, तो आप सीधी सी बात है नाइट्रोजन का प्रयोग कम करेंगे, फास्फोरस का प्रयोग ज़्यादा करेंगे, ठीक है। ये सब कब पता चलेगा? जब आपको जाँच हो जाएगी। तो आप क्या कर कर रहे हैं, एक तरीके से अनुकूलतम प्रयोग सुनिश्चित कर रहे हैं वहाँ पर, ठीक है। मृदा की अम्लीयता, क्षारीयता, लवणीयता की भी जाँच करना। मृदा में कहीं एसिडिटी ज़्यादा तो नहीं है, या बेसिसिटी ज़्यादा तो नहीं है, या क्या है सॉल्टी नेचर तो ज़्यादा नहीं है, इन सब चीज़ों की भी जांच जाँच वहाँ से हो जाती है। इसका क्रियान्वयन कैसे होता है, कौन जांच करता है ये? तो कृषि विज्ञान केंद्र होते हैं जो एपीएमसी मंडियों के बाहर अपना कार्य करते हैं, और चलित प्रयोगशालाएँ होती हैं जो हर घर जाकर, हर गांव जाकर के इस काम को संपन्न करती हैं, ठीक है। आगे चलते हैं आखिरी योजना में, वो योजना है आपकी किसान सम्मान निधि योजना, ठीक है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि 2019 के पहले, चुनाव के पहले, 2019 के चुनाव के पहले क्या है, वर्तमान सरकार द्वारा क्या घोषणा की गई कि हम किसान को प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये देंगे। कितने? छः हज़ार रुपये देंगे। कितनी किस्तों में? तीन किस्तों में, ठीक है। उद्देश्य क्या था इसका? किसानों को आर्थिक सहायता प्रदान करना। उद्देश्य क्या था? किसानों को आर्थिक सहायता प्रदान करना, ठीक है। सहायता किसको दी जा, क्या दी जा रही है? छः हज़ार रुपये की दर से प्रत्यक्ष आय सहायता दी जा रही है। कैसे ट्रांसफ़र की जा रही है? डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफ़र की जा रही है, मतलब सीधे बैंक खाते में ये धन हस्तांतरित हो रहा है, ठीक है। वही पॉइंट यहाँ लिखा हुआ है, दो हज़ार रुपये की तीन किस्त समान किस्तों में बैंक खातों के प्रत्यक्ष रूप से हस्तांतरित की जा रही है। यह संपूर्ण प्रक्रिया पारदर्शिता के रूप सुनिश्चित करती है, ठीक है। अब पॉइंट आता है इसका लाभार्थी कौन है। तो 2019 के पहले, मतलब कि जब ये योजना की घोषणा की गई थी, तब इसका लाभार्थी सिर्फ कौन था? लघु और सीमांत किसान थे। कौन थे? लघु और सीमांत किसान। बाद में चुनाव के चुनाव के उपरांत सरकार जब जीत जाती है चुनाव, तो वो क्या करती है, इस योजना को एक्सपांड करती है। पहली बैठक में, वो पहली बैठक इकतीस मई दो हज़ार उन्नीस को हुई थी, और उसमें बोला जाता है कि देश के सभी किसानों को बिना किसी भेदभाव के सभी किसानों को ये योजना का लाभ दिया जाएगा, ठीक है। तो ये क्या थी आपकी कृषिगत योजनाएं थी, जो प्रमुख प्रमुख योजनाएं हमको पढ़ी जानी चाहिए थी। इसके अलावा कुछ छोटी योजनाएं हैं, उनको आप प्री के हिसाब से किसी पुस्तक से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। अब आपका कल जो होमवर्क रहेगा अगले लेक्चर के लिए, जिसको डिस्कस करेंगे हम, प्रश्न है आपका यहाँ पे कि कृषि विकास में सहकारिता की भूमिका को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। कृषि विकास में सहकारिता की भूमिका स्पष्ट कीजिए, आपको पाँच नंबर में लिखना है, मतलब कि पचास से साठ शब्दों में लिखना है आपको, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, धन्यवाद।